पानीपूरी नाम सुनकर ही एक मज़िदार सस्वाद जहन में आ जाता है और शायद ही ऐसा कोई हो जिसे पानीपूरी पसंद ना हो ऐसे में कोई ये कहे कि बस बहुत हुआ पानीपूरी पर बैन लगाया जाता है तो सूचिए जरा आपको कैसा लगेगा दरिये मत ऐसा भारत में नहीं बलकि पड़ोंसी देश नेपाल के काठमांडू में हुआ है दरसल काठमांडू घाटी के ललित्पूर मेट्रोपॉलिटिन सिटी में पानीपूरी के बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है बैन की वज़ा घाटी में हैजा के मामले बढ़ना अब तक हैजा के कई मामले सामने आ चुके है 25 जून को स्वास्तव भग ने पानीपूरी पर रोक लगाने का फैसला लिया परशाशन की ओर से किया गया था चौकाने वाला दावा पानी पूरी में इस्तिमाल किये गए पानी में हैजा के बैक्टिरिया पाए गए थे आपको बता दें बढ़ते मामलों के चलते एतियातन ये फैसला लिया गया है और नेपाल स्वास्तवान ले लोगों से सतर्क रहने के लिए कह रहा है क्योंकि डावरिया हैजा और पानी से सम्मंदित कई विमारिया विशेश रूप से गर्मी और बरसात के मौसम में फैरती है तो ऐसे में ये फैसला लिया क्या है टाइमस नावन भाद डिजिटल के रिपोर्ट